स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Comfy Cars में और आज हम बात करेंगे 12 upcoming cars के बारे में जो ये 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है टोयोटा क्राउन सिग्निया। ये एक फाइव सीटर suv है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी मॉडर्न और स्लीक है, देखने में कार प्रीमियम लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी डीआरएल, यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट्स, बड़ी सी आपको यहाँ पर ग्रिल मिलेगी बॉडी कलर में ही, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाएंगे। इंजन आपको इस कार में मिलेगा 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन। अब यहाँ पर हाइब्रिड आ गया है तो आपको जो फ्यूल एफिशिएंसी है वो इस कार में बहुत ही शानदार दी जाएगी। सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको इस कार में दिया जाएगा। इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स जैसे हो गया nine inch infotainment system, LCD driver display, wireless charging, auto climate control, engine start stop button, puddle lamp, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, lane changing assist, ये सारे ही फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जुलाई एंड तक ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है होंडा H R V. H R V एक फाइव सीटर suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी लग्जरी और प्रीमियम है, देखने में कार बहुत स्टाइलिश लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस कार में आपको इंजन दिया जाएगा 1.5 लीटर का आईवीटेक हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इस कार में आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स और 195 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 8 inch infotainment system, digital driver display, steering wheel mounted controls, remote engine start, auto AC, safety के लिए 4 airbags, ABS, EBD, hill start assist, adaptive cruise control, ये सारे ही फीचर्स आपको दिए जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है टाटा कर्व। कर्व एक five seater coupe shape SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जिस कार को जब से रिवील किया गया है तब से काफ़ी लोग इस कार का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। कार में आपको बहुत ही शानदार लुक्स दिया जाता है, जो इलेक्ट्रिकल्स की विजिबिलिटी जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको ऑल एलईडीज़ के सेटअप में दी जाती है। इंजन ऑप्शन यहाँ पर आपको तीन मिलेंगे, 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल, 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल और 1.5 लीटर का डीजल इंजन। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाली कार दी जाएगी। इसके इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं और यहाँ पर जितने भी सेफ्टी फीचर्स हैं वो आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है किया निरो। निरो एक फाइव सीटर suv है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी स्टाइलिश है, देखने में कार बहुत बढ़िया लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको L E D D R L, L E D headlights, पीछे आपको एल ई डी टेल लाइट जो कि आपको काफ़ी बड़ी मिलती है और आपको बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस कार में आपको 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन की बात करें तो इसमें आपको दिया जाएगा 1.6 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 8 inch infotainment system, ambient lighting, digital driver display, steering wheel mounted controls, smart cruise control, leather seats, safety के लिए 6 एयरबैग्स, ABS, EBD, ये सारे ही फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 5 पर आती है Honda City hatchback. Honda company plan कर रही है एक हैचबैक कार को लॉन्च करने का और उनके पास होंडा सिटी हैचबैक एक बहुत ही बेस्ट ऑप्शन हो सकता है इंडिया में उतारने के लिए। कार की प्राइसिंग चालू होगी 7 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 12 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी स्पोर्टी, एजी और मस्कुलर है। सामने का जो डिज़ाइन है वो सिटी सेडान से सिमिलर है, लेकिन जो पीछे का डिज़ाइन है वो आपको टोटली नया मिलता है। इसके इंजन की बात कर लेते हैं यहाँ पर तो इसमें आपको दिया जाएगा 1.2 लीटर का आई वी टेक पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इस कार में आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 7 inch infotainment system, steering wheel mounted controls, remote engine start, auto AC, safety के लिए 4 airbags, ABS, EBD, hill start assist, adaptive cruise control, ये सारे ही फीचर्स आपको ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जुलाई एंड तक ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 6 पर आती है फोक्सवैगन पोलो। पोलो एक 5 सीटर हैचबैक कार है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 7 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 12 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो पहले के मुकाबले काफ़ी इंप्रूव कर दिया गया है और नए टेक्निकल फीचर्स अब इस कार में आपको एड ऑन मिलने वाले हैं। जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो यहाँ पर आपको I Q L E D headlights देते हैं, जिनकी जो नाइट विजिबिलिटी वो आपको बहुत ही शानदार मिल जाएगी। पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इंजन इसमें आपको दिया जाएगा वन लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। सिक्सटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स और वन सिक्सटी फाइव एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में दिया जाएगा। इसके इंटीरियर से बात कर लेते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। Seven inch infotainment system, T F T driver display, three drive modes और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी आपको शानदार दिए जाएंगे। और ये जो कार है ये अगस्त 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है निसान ज्यूक। ज्यूक एक फाइव सीटर प्रीमियम suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी नौ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। ये जो कार है ये यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। कार का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी मस्कुलर और स्पोर्टी है, देखने में कार बहुत ही प्रीमियम लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स की तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, सर्कुलर शेप में एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स ऑफर किए जाते हैं। इस कार में आपको इंजन दिया जाएगा 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल और दूसरा आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का naturally aspirated petrol engine. Five speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के वाली कार दी जाएगी। इसके इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया blind spot monitoring, climate control, leather upholstery seat, ten inch infotainment system, LCD driver display, three sixty degree camera और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी आपको शानदार दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जुलाई एंड तक ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है टोयोटा रश। रश एक सेवन सीटर suv है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो जिनकी फैमिली बड़ी है और जिनका बजट कम है उनके लिए एक बहुत ही शानदार seven seater SUV Toyota company लेकर आने वाली है। दस लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन सत्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो सिंपल ही है, लेकिन सिंपल लुक्स में भी ये कार देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिलेगा, तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इंजन इसमें आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स और 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स जैसे कि हो गया seven inch infotainment system, steering wheel mounted controls, auto AC, keyless entry, leather upholstery seat, six airbags, ABS, EBD, lane keep assist, ये सारे ही फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो सितंबर 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर नाइन पर आती है Hyundai Santa Fe. Santa Fe एक प्रीमियम सेवन सीटर suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी ट्वेंटी लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन थर्टी लाख रुपीस के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी प्रीमियम, लग्जरी और स्पोर्टी है। देखने में कार बहुत गजब लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज का सेटअप मिलेगा, तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वहीं पीछे आपको एच शेप में एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाएंगे। इंजन इस कार में आपको दिया जाएगा टू लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इस कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स जैसे हो गया ten point two five inch infotainment system, twelve point two five inch का T F T driver display, dual zone climate control, heads up display, wireless charging, three sixty degree camera, safety के लिए eight airbags, A B S, E B D, ये सारे ही फीचर्स आपको ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर टेन पर आती है जीप रेनेगेड। रेनेगेड एक फाइव सीटर प्रीमियम suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी बारह लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन इक्कीस लाख रुपीस के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बॉक्सी शेप में है, लेकिन कार देखने में बहुत ही गजब लगती है। इसमें आपको फोर एक्स फोर की कैपेबिलिटी भी मिल जाएगी। प्रॉपर आपको एक शानदार suv जीप कंपनी देने वाली है। यहाँ पर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इंजन इसमें आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इसके इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स जैसे हो गया ten inch infotainment system, digital driver display, dual zone climate control, heads up display, safety के लिए six airbags, A B S, E B D, lane keep assist, ADAS system, ये सारे ही फीचर्स आपको ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जुलाई एंड तक ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 11 पर आती है सुजुकी एस क्रॉस। एस क्रॉस एक फाइव सीटर कॉम्पैक्ट suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी आठ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चौदह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो सिंपल ही है, लेकिन डिसेंट लुक्स में भी ये कार देखने में बहुत खूबसूरत लगती है। वहीं अगर बात करें इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको हेलोजन फॉग लैंप, पीछे आपको बल्ब इंडिकेटर और यहाँ पर आपको एलईडी टेल लाइट दी जाएगी। इंजन इसमें आपको मिलेगा 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इसके इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं, जितने भी सेफ्टी फीचर्स हैं वो आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात करें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अगस्त 2024 के एंड तक ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 12 पर आती है निसान रोग। रोग एक फाइव सीटर प्रीमियम suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी फोर्टीन लाख रुपीज़ से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन ट्वेंटी वन लाख रुपीज़ के अंदर में मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी मॉडर्न है, स्लीक है, देखने में कार बहुत ही बोल्ड लगती है। जब इसका रोड प्रेजेंस आप देखोगे तो आपको एक ही झलक में ये कार पसंद आ जाएगी। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको बड़ी सी एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इंजन इसमें आपको मिलेगा 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इसके इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया ten inch infotainment system, TFT driver display, two zone climate control, leather upholstery seat, steering wheel mounted controls, three sixty degree camera, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, three drive modes, ये सारे ही फीचर्स आपको ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो सितंबर 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन 12 कार्स में से ऐसी कौन सी कार है जो यहाँ पर आप सबको पसंद आई है। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.